हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में एतिहासिक रिज वो सील्ड रोड पर एम्बुलेंस के नाम पर सवारियां ढोने का धंदा कर रहे एम्बुलेंस चालकों के खिलाफ बड़ी कारवाई की है आटियों ने बुधवार को रिज पर नाका लगा कर वहां से गुजरने वाली सभी एम्बुलेंस की चेकिंग की इस दोरान रिज से एम्बुलेंस में सवारियां ले जाने वालों पर शिकंजा कसकर चालान काते गए आटियों शिमला अनिल शर्मा ने बताया कि बीते कल ही उन्हें शिकायत मिली थी कि रिज पर सील्ड रोड पर नियमों को दरनिकार करते हुए कई एम्बुलेंस सवारियों को धुने का काम कर रही है उन्होंने तुरंट कारवाई करते हुए शिमला के रिज मैधान से गुजरने वाले सभी एम्बूलेंस की चेकिंगी साथ एम्बूलेंस नियमों के विरुद पाई गई मैं अनिल शर्मा, आर्टियो शिमला हमें पिछले कल ही ये शिकायत मिली थी कि रिज और माल रोड का जो ये जो सील्ड एरिया है इन पर कुछ एक एम्बूलेंस यात्रियों को डोरी है पैसिंजर्स को डोरी है तो एम्बूलेंस जो है वो सिर्फ ऐसे पेशेंट्स को केरी कर सकती होस्पिटल तक जिनको एमर्जेंसी में होस्पिटल पहुचा जाना बहुच जरूरी है लेकिन अगर रूटीन चेक अप वाले जो पेशेंट्स हैं या फिर ऐसे पेशेंट्स जो उनके अटेंडेंट्स हैं उनको घर छोडने के लिए और इस तरह से अगर अबूलेंसी उज़ होगी तो मैं समझता हूँ कि इससे जएधारों दुरूबा के पुना और कुछ भी नहीं है अभी जो है वो ग्यारा ये बारवी गाड़ी थी बारा जो है ऐसी अबूलेंसी हमने चेक की हैं जिनमें से लगबग साथ एंबूलेंसी के चलान किये गए हैं क्योंकि यह या तो पैसिजर्स को केरी कर रही थी या खाली दौड रही थी तो ऐसी गाड़ी हमने चलान किये हैं फर्स टाइम और अगर ये दुबार से इनका चलान होता है तो चलान का अमांट पर बढ़ेगा और हो सकता है कि हम इनकी जो गाड़ी है वो भी उपाउंड कर लेगा वीडियो से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अभी